वेलकम मित्रों इस वीडियो में हम लोग PRB तथा PSB में क्या अर डिफिरेंट होता है दखेंगे क्योंकि क्लाइन्ट इंटर्वीव में कभी-कभी पूछ बैड़ता है Now video is being started मित्रों PSB को Pressure Safety Valve या केवल Safety Valve कहा जता है तथा PRB को Pressure Relief Valve या केवल Relief Valve कहा जता है इन दोनों का काम किसी एक्विप्मेंट के Pressure को रिलीज करना होता है परन्तु ये दोनों कुछ पॉइंट्स पर एक दूसरे से भिन्न होते है जैसे पहला अंतर है मित्रों Safety Valve को ऐसे डिजाइन किया जाता है कि एक निश्चित प्रेशर पर अपने आप एक्शेस प्रेशर को रिलीज कर देता है परन्तु रिलीज वाल्व का आईसा डिजाइन किया जाता है कि किसी सिस्टम के प्रेशर को एक विशेस सेट लिमिट के लिमिट में रखता है दुसरा अंतर लेते हैं Safety Valve एक बएक पूरा ओपन होता है ताकि एक्विप्मेंट ओभर प्रेशर से बच सके परन्तु रिलीज वाल्व एक बएक ओपन नहीं होता है यह एक्विप्मेंट में जैसे जैसे प्रेशर बढ़ता जाता है उसी अनुपात में यह खुलता जाता है तिसरा अंतर है Safety Valve का उप्योग जान माल के हानी को रोकने के लिए किया जाता है जबकि रिलीफ वाल्व के साथ ऐसा कोई बात नहीं है यह वाल्व बिशेश सेट प्रेशर लिमिट पर खुलता है चोछा अंतर है Safety Valve को उप्रेट करने के लिए उप्रेटर की जरूरत नहीं पड़ती है यह यह उप्रेटर के बिना अपने आप उप्रेट होता है जबकि रिलीफ वाल्व एक उप्रेटर के द्वरा उप्रेट होता है पाचवा अंतर है मित्रो Safety Valve का सेट पॉइंट वर्किंग प्रेशर से तीन परसंट ज्यादा रखा जाता है जबकि रिलीफ वाल्व का सेट पॉइंट वर्किंग प्रेशर से दोस परसंट ज्यादा रखा जाता है तो इस प्रकार मित्रों हम लोग PRB तथा PSB में अंतर को देखा और समझा चलते चलते इन दोनों के PNID सिंबल भी देख लेते हैं सेफ्टी वाल्व का PNID सिंबल ये रहा मित्रों इसको भी क्लाइंट के दुवारा कभी कभी पुछ लिया जता है तथा रिलीफ वाल्व का PNID सिंबल ये रहा इन सिंबल का भी बड़ा महत्व है मित्रों बहुत बहुत धन्यवाद